किसी आदमी का काला या गोरा होना हमारे लिए बहुत ही कौमन बात है पर कि आप लुग जानते हैं कि आदमी का रंग काला और गोरा क्यों होता है चलिए मैं आपको बताता हूँ हमारे सरीर की जो उपरी त्वचा होती है उसमें मैलेनोसाइड नामक कोश्कया की एक पर्थ पाई जाती है जिसमें से मैलेनी नामक पिगमेंट हमेशा स्रावित होता रहता है जिसमें जादा मात्रा में स्रावित होता है वह आदमी ज्यादा ही काला अर्थात निग्वर प्रजात्व का होता है और जिसमें यह कमात्रा में रिलीद होता है वह आदमी गोरा होता है पर क्या आप लोग जानते हैं कि हमारे सरीर में जो बालों का रंग होता है और हमारे आंखों की कुद्रियों का काला रंग भी इसी मैलेरिन पिगमेंट के कारण ही काला होता है